ओम स्रीगनी सायन अमदूस्तू एस्प्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 सितंबर सौंबार की रासी फल के बारे में की हा दिन तो लारासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ मैं नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज किसी कार्रे को लेकर अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभवना पाई जाती है यदि आप किसी तरह की कार्रे योजनाओं को विस्तार करने की कुशिस करते हैं या किसी नए कार्रे का सुबारम करना चाते हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तो साती सात भूमी, भवन, वाहन, आदी के खरीदने के भी आज अच्छे योग बन रहे हैं वेग्यानिक दश्टिकॉर्ण और उन्नत सोच आपको आगे बढ़ाने में साहिता प्रदान करेगी बड़े वजर्गों का इशन हैं और आशिरवाद आप पर बना रहेगा दोस्तो साती सात जिस समाचार को प्राप्त करनी के लिए आप काफी समय से प्रियास कर रहे थें आज उसमें आपको सफलतावस्ट से मिलेगी सिर्फ अपने कारे को योजना बद तरीके से करने की आपको आवश्च रखता है नोकरी के लिए दी गई प्रितियोगी प्रिक्षा के पेड़ाम भी आपके पक्ष में आ सकते हैं अपने लक्ष के प्रती पूर्ण रूप से एका गर्चित रहें आपको सफलता अवश्च ही प्राप्त होगी ग्यान वर्दक पुस्तकों को पढ़ने में भी समय निश्चित होगा साथ ही किसी आध्यात्मिक और प्रतिष्ट व्यक्ति का भी आज आपको आसिरवाद वे मार्ग दरसन प्राप्त होगा आज सामाजिक वे राजनेतिक गति विदियों से थोड़ी दूरी बना कर रखें इसमें समय वर्थ होने के अलावा और कुछ प्राप्त आपको नहीं होने वाला दिल की अपेक्षा दिमाग से आप निर्ण लें दोस्तों साथी साथ आपका स्वभी मान किसी भी परिस्तिती में हिम्मत वे साहस नहीं छोड़ने देता यही आपकी सबसे बड़ी संपत्ती है संतान की शिक्षा से संबंदित कोई आज महत्पपूर्ण कार रहे होगा इक्षित शिक्षा संस्तान में दाखिला मिलेगा अनुबवी तथा जिम्मेदार लोगों का मार्ग दर्सन आपको और अधिक मजबूत बनाएगा जिससे आपको उचित परिणाम हांसिल होंगे और आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो गलत बात का प्रतिकार करने से एक आरण ही लोग आपके विपक्ष में आएंगे आपको हर काम बड़ी संजदगी और गंबिरता से करना चाहिए थोड़ी सी भी लापरवाई के परिणाम घातक हो सकते हैं किसी रिष्टिदार के स्वास्थ को लेकर भी आज टेंसन रहेगी विध्यारती हास परिहास वे मनोरंजन आदी के विर्थ के काम में पढ़कर अपनी पढ़ाई के साथ समझोता ना करें पैसे के मामलों में भी किसी पर आज आपको भरोसा नहीं करना फाइदे बन रहेगा राज की एमामलों के कारों में बहुती आपको सावधानी बरतनी की आवश सकता है साथी साथ कोई नया निवेस करने से पहले आप अच्छी तरे से जांच पड़तार कर ले इस समय आर्थिक इस्तिती कुछ मंद रह सकती है घर के बड़े बुजर्गों वे वरिष्ट सदस्यों के स्वास्थ का भी आपको विशेश रूप से ध्यान रखनी की आवश सकता है अजनवी वे आय परिशित लोगों से वेवार में लेंदेन में सावधानी बरतने की आपको आवश सकता है खर्चों पर भी आप नियंतन रखें इससे आपकी आर्थिक ववस्ता में काफी हद तक सुधार आएगा साथि साथ घर के लोगों के बीच किसी हलकी फुलकी नोक जोंक वे मतबेद की इस्तिती उत्पन हो सकती है किसी रिष्टिदार्च संबंदित कोई आप प्रिय समचार आपको विचलित कर सकता है इसलिए आपको धहरें और सैयम बना कर रखना अति आवशक है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली है दोस्तों जो लोग अभी तक सिंगल हैं उनके जीवन में कोई प्यारा साथी दस तक दे सकता है अपने प्रेम जीवन को गहराई देने का और एक दूसरे को समझने का आज दिन है जीवन साथी वे परिवार जनों का सेयोग आपके आत्म वल वे आत्म विश्वास को बना कर रखेगा और आप तनाव मुक्त होकर अपने काम पर ध्यान दे पाएंगे दामपत्य संबंदों में मधूरता बनी रहेगी परिवार आपकी प्राथिमिकता पर रहेगा जीवन साथी आपकी परिस्थितियों में पूरी तरे से सयोग देगा साथी माता पिता वे घर के बड़े बजुर्गों का आशिरवाद वे इसने आपके आत्म विश्वास को बना कर रखेगा जहां दोस्तों परिवार में आज सांती का वाता वरन रहेगा संतान की सहबत वे अध्यन से संबंदित जानकरी अवस्य लेते रहें किसी पुराने मित्र के मिलने से हर देख खुसियां आपको आज प्राप्त होंगी दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वे वेसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आसमिक धनलाब के प्राबल योग बन रहे हैं प्रतिस प्रदाओं पर आज आप विजय पराप्त करेंगे नए कार्रे सुरू करने के लिए समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा साथिसाथ का रच्छित्र में भी काम की अधित्ता रहेगी और दिन भगदोड में व्यतीत होगा दोस्तों साथिसाथ आप पिछले कुछ समय से अपने व्यपार में जी तोड मेहनत वे परिश्रम कर रहेते काफी हद तक आपको इसके सकारात्मक प्रिणाम हासिल होंगे तथा कारोबार के विस्तार संबंदित नई योजनाय भी बनेंगी जो आपके लिए अवस्ते ही लाबदाइक साबित होंगी वेवसाय में नेने प्रियोगों पर अमल करना आपके लिए आवश्क है क्योंकि वर्तवान इस्थिती के कारण कारों की नीती में परिवर्तन जरूरी है अगर आप शेयर्स भूमी आदी में निवेस करने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो आप इसमें निवेस कर सकते हैं यह समय आपके काफी अनुकूल है जो की आगे चलकर आपके लिए बहुती लाबदाइक साबित होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आप अपने सेहत की छमताओं को बनाए रखते हुए अपने समी कामों को पूरी सारा रिक छमता के साथ करने में सफल हो सकेंगे जै दोस्तो आज आपका स्वास्थ बहुती अच्छा रहेग आज आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उरजावान महसूस करेंगे साती साथ दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिश निर्वत रहोने के बाद लाल रंग का रेसमी धागा लें जा दोस्तो उसके बाद आप इस धागे को अपनी लंबाई के बराबर काट लें इसके बाद आप इस धागे को धोकर आम के एक पत्ते पर लपेट लें इसके बाद आप इसको भगवान भोले नात के मंतर ओम नामाश शिवाय मंतर का जाप करते हुए बहते हुए पानी में प्राहित कर दें और साथ साथ अपनी मनों काम नहीं मांगें या दोस्तो ऐसा करने मातर से ही भगवान भोले नात बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कर रहे बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान भोलेनात का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भोलेना तवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद